अस्सलामु आलेकुम डियर सुडेंट से आफ टैंथ क्लास मैं हूँ आपका कैमिस्टर इंस्ट्रक्टर खाकान लुक्मान उमीद है आप लोग खैरियत से होंगे डियर सुडेंट हमने अपने लास्ट टू लेक्चर्स के अंदर चैप्टर फाइव को डिसकस किया जिसका फस्ट टॉपिक हमारे पास कार्बो हाइडरेट उसकी टाइप्स और जो सैकंड टॉपिक था हमारे पास वो था प्रोटीन्स और प्रोटीन्स को कैसे बिलिड अप कर क्यों कहते है उसके इलावा लीपिड्स का चैनल फामूला हमारे पास क्या हुते है फिर सबसे लास्थनियु इसी ट्वीक के अंदर देखना है कि फैटी असीड क्या होते हैं और क्यों किसम गोसी he होती तो सबसे पहले हमारे पास लीपिड का जो इस इस on यह हमारे पास के दा वर्ड लिपिड इस ड्राइड फ्रामा ग्रीक वर्ड लाइपोज के लिपिड को ड्राइव किया गया है ग्रीक वर्ड यानिक यह नहीं लगज है हमारे पास लाइपोज से विच मीन फैट तो लिपिड का लगजी मतलब हमारे पास जो है वो फैट होता ह ते आर हैट्रोजिनस ग्रूप आफ कंपाउंड यान इनके अंदर हमारे पास क्या होते हैं डिफरेंट एटम जो हैं वो मुझूद होते हैं इसलिए इसको हम हैट्रोजिनस कहते हैं फिर अनलाइक प्रोटीन्स न्यूक्ली केसिड पॉली सक्राइड लिपिड आर नाट पॉलीमर इनके जैसे हमारे पास प्रोटीन्स वो मैक्रो मालीकूल होते हैं होते हैं नुक्ली कैसी दियsti है पॉली मरह हैं पोलिस्ट हां हमारे पास वह भी पॉलीमर होती है लेकिन लिप्ट वह जो एंड हैह समाल मालिक्यूस इनके पास के YOU होते हैं चोड़ेक्जियोट मालिक्यूस वो होता है, fats उसके बाद chemistry of lipids मतलब lipids होते हैं, उनको हम कैसे define करते हैं, तो कहते हैं, कि lipids are the organic compound, lipids वो organic compound which are formed from alcohol and fatty acid, यह लिपिड के लिए हमारे पस दो चीज़े मिलाते हैं, एक alcohol यानी glycerol और दूसरा हमारे पास fatty acid, उनको हम आपसे mix up करते हैं combined together by an easter linkage यह चीज़ important है, कि lipids के अंदर कौन सा linkage होता है, हमारे पास वो easter linkage जो हो मुझूद होता है, जैसे हमने last topic में पढ़ा था कि जो protein के अंदर amino acid जो होते हैं, उनके अंदर जो है, बिसकिली हमारे पास वो कौन सा bond present होता है, उसके अंदर हमारे पास peptide linkage था, तो lipid के अंदर हमारे पास जो bond बनता है, अलकोहल और fatty acid के तरिमान वो easter bond यह इस्टर linkage जो हो बन रहा होता है निची हमारे पास देखें, यह alcohol है कि इसके आखिर में OH ग्रूप है, यह fatty acid है कि इसके पास हमारे पास यहाँ CWH ग्रूप है, तो alcohol और acid को दोनों को mix up करेंगे, अब acid जो है वो अपना एच्चाइन देगा, अलकोहल और यह वाटर का माली को बन निकाल देंगे, बाकि हमारे पास यह चीज जो formation होगी, उसमें हमारे पास यह जो group है, CW bond O और इसके तरफ दूसरा oxygen मोचूद है इसको हम कहते हैं, that is called as the easter और यह हमारे पास जो है, वो लिपिड का एक general formula होता है पर लिपिड के हमारे पास type, triglyceride, यह भी लिपिड के अंदर आता है फासफो लिपिड, यह भी लिपिड के अंदर ही है steroid और waxes, यह जो हमारे पास aromatic form है, यह basically stride का फामूला है और नीचे वाला जो हमारे पास है, वो लक्सिस का फामूला होता है तो यह तो हमारे पास थी लिपिड की definition लिपिड को हम बनाते कैसे हैं, और लिपिड की हमारे पास types जो हैं, वो कौन कौन से होती है उसके बाद, यहां भी given है कि लिपिड को हम कैसे बनाते हैं, गलासीरोल का फामूला हमारे पास जो है, बसकली वो यहां मौजूद है उसको हम क्या करें, गलासीरोल को 3 fatty acid के साथ जो हम mix up करते हैं, यहां से 3 malikyuse जो है water के वो यहां से evaluate मतलब निकल जाएंगे, सब के सब खतम हो जाएंगे और बाकी हमारे पास जो है, ट्राइगलसीराइड जो है, वो बन जाएगा यह भी हमारे पास जो है, वो एक लिपिड का general formula मौजद है, यहां पर हमारे पास यह फैटी एसिड है, तो यह अपना症ब, यह भी एचजाइब गास और यहां से OH और यहां से H, पिर यहां से OH यहां से OH और यहां से OH यहां यहां से H य なिकर 3 fatty acid के हमारे पास H groups और और Glaceiroles के तीनों Oash Group जह है, वो निकल जाएंगे, आड़ से बाटर के माली कूड़न निकल जाएंगे, जी वहाँ से वाटर के माली कूड़ निकल जाएंगे, बाकि जो हमारे पास बनेगा, वो Tri-Gil catchyrit बनते हैं, मतलब लिपिड बन रहा होते हैं पिर लिपीड हो गएता है लिपीड और इंसल्योबल इनमार्वों यहां कुंकि लिपीड हमारे पास और और जो है लिपीड हमारे पास वाटर के अंधर कभी भी हाल नहीं होते है बट सवामन। इस लिए लिपीड और showed je होते हैं नान पोलर होते हैं। यानि अगर सल्यूट पोलर है तो साल्मेट भी पोलर होना चाहिए और अगर सल्यूट नान पोलर है साल्मेट भी क्या होना चाहिए वो हमेशा नान पोलर होना चाहिए तो इसलिए लिपिड जो है वो हमेशा क्यूंकि और गैनिक कंपाउंड है नान पोलर है इसलिए वाटर क घी है, लॉर्ड है, टेलो है, टार्पीन वगरा है, स्टिराइड वगरा है, वेक्सिस वगरा है यह सब जो हैं वो लिपिड के अंदर हमारे पास मौझूद होते हैं इन सब को हम लिपिड का नाम भी दे रहे होते हैं फिर question या हमने कहा कि लिपिड को हम try glyceride कहते क्यों है तो कहते है कि लिपिड दे और easter of glycerol with various fatty acids कि लिपिड के अंदर हमारे पास glycerol को हम मिलाते है various fatty acids यानि कि fatty acids हमारे पास one, two, three कुछ भी हो सकते है अगर हम क्या करते हैं glycerol को one fatty acid के साथ यानि कि only one molecule fatty acids मिलाते हैं तो हमारे पास बनते है monoglyceride अगर हम glycerol को two molecules से attach करते है fatty acid के two molecules से तो हमारे पास बनेगा di glyceride लेकिन हम क्या करते हैं lipid के अंदर glycerol को three molecules fatty acid से attach करते हैं से उसका नाम देते है triglyceride, tri mean three, mono mean one, di mean two तो मतलब हमारे पास यह हुआ कि तीनों के अंदर glycerol एक चीज तो कामन है लेकिन अगर fatty acid हमारे पास one होगा तो उसे कहेंगे monoglyceride अगर two होगे तो उसे कहेंगे di glyceride जो अगर product बनेगी और अगर three होगे तो जो product बनेगी उसे हम triglyceride कहते हैं तो lipid को हम triglyceride इसे लिए कहते हैं कि वो हमारे पास esters होते हैं मतलब उनके अंदर glycerol को हम three fatty acid के साथ जो हमेशा mix up करते हैं since the three hydroxyl group of glycerol are esterified क्योंकि हमारे पास glycerol के तीनों OH ग्रूप ये वाला भी ये वाला भी नीचे वाला भी ये तीनों इस और ये ओएच ग्रूप ये ओएच ग्रूप और ये नीचे वाला ओएच ग्रूप हमारे पास तीनों जो है glycerol के वो इस इनके एच एच के साथ जो है वापस में बार्ड बना रहे होते हैं इसलिए हम जो lipid है उसको हम triglyceride का नाम देते हैं यहां भी हमारे पास formation given है कि हम fatty acids किस तरह से हम fatty acid को glycerol से mix करते हैं कैसे water के माली को निकलता है और आगे जो हमारे पास lipid बनता है मतलब triglyceride बनता है वो हमारे पास कैसे बन रहा होते है तो यह तो हमारे पास था कि lipid की definition फिर lipid को हम triglyceride का नाम क्यों देते हैं और lipid का general formula हमारे पास क्या होते है उसके बाद यहां भी हमारे पास given a formation of triglyceride कि हमारे पास triglyceride कैसे बनता है तो यहां भी हमारे पास देखेंगे कि यह जो है यह glycerol है और इदर हमारे पास यह fatty acids हैं यह तीनों एक यह वाला दूसरा यह तीसरा यह 3 fatty acid को एक glycerol से mix up किया यहां हमारे पास 3 water के मालीकुल जे हैं वो remove होंगे निकल गए है इस अमल को हम नाम देते हैं dehydration process का और बाकी जो मारे पास आगे मालीकुल बना है उसे हम नाम देते हैं एक है fats दूसरा है eyes तो कहता है fats and eyes are triglycerides यह भी lipid की टाइप है तो इसलिए इसको हम triglycerides कहते हैं with varying degree of saturated and unsaturated fatty acid इस varying के मतलब है changing degree of यह के अंदर हमारे पास जो saturated या unsaturated fatty acid होते हैं वो different होते हैं अब saturated कों से होते हैं जिन में carbon to carbon single bond हो unsaturated कों से होते हैं वो fatty acid इन में क्या हो carbon to carbon double bond या triple bond हो अब fats और oil में difference क्या होते हैं तो आफके पस बदा रहा है fats they are generally solid at room temperature fat हमारे पास क्या होते हैं बिसके लिए पहली बात तो fat से मुराद घी है बिसके लिए क्या होते हैं solid होते है they are high in saturated fatty acid और वो हमारे पास क्या होते है saturation होते है मतलब इन में single bond होते है ये move नहीं कर रहा होता दूसरा oil है oil हमारे पास liquid form होते है they are liquid at room temperature and they are low in unsaturated fatty acid और हमारे पास यहां क्या होते है saturated character हो कम होते है लेकिन जो unsaturated character होते है वो हमारे पास इसके अंदर ज्यादा होते है तो ये हमारे पास fat or element difference था जिसके लिए उसके बाद हमने कहतो दिया कि lipid जो है वो build up होते है fatty acid or glycerol तो अभी fatty acid होते हैं definition के fatty acid के तो कहता है fatty acid is a long unbranched chain carboxylic acid most commonly of 12 to 20 carbon atom dried from the hydrolysis of the animal fats vegetable eyes or phosphodiacyl glycerol of biological membranes fatty acid होते हैं basically long chain compounds होते हैं जिनके अंदर 12 to 20 carbon atom जिसके हमेशा मौजूद होते हैं जैसे हमारे पास निचे है steric acid है जिसके अंदर 17 carbon है दूसरा हमारे पास linear link acid मौजूद है तो steric acid हमारे पास saturated होता है लेकिन जो linear link acid है हमारे पास वो क्या है है दोनों ही fatty acid है तो fatty acid में हमारे पास एक जो है saturated होता है एक जो है वो unsaturate है तो जो steric acid है ये fats है और निचे हमारे पास ये क्या होता है इसके लिए एक oil की type के अंदर हो रहा हो है कि ये क्या है unsaturate fat उसके बाद हमारे पास steric acid का molecular formula 11, 12, 13, 14, 15, 16 और ये 17 तो 17 हमारे पास इसके अंदर कार्बन आ चुके है उसके बाद आप H काउंट करेंगे तो हमारे पास यहां तक जो H बनेंगे टोटली वो भी 35 बनेंगे और ये यहां पे एक कार्बन है वो C डेवल बाण्ड OH को जो है जो Saturated है उसमें हमारे पास एक है Palmitic Acid जिसका फामूला होता है C15H31CWH और दूसरा है Stereic Acid हमारे पास जिसका फामूला होता है C17H35CWH तो हमारे पास हमने देखा कि जो Fatty Acid है वो Saturated भी हो सकते हैं और Unsaturated भी हो सकते हैं तो हमने देखा भी है जो Saturated है हमारे पास पास Palmitic Acid या Saturated है इसमें सिंगल बॉन्ड होता है स्टेरिक Acid यह भी हमारे पास Saturated होता है इसमें सिंगल बॉन्ड है पीसे हमने देखा हमारे पास जो Leynolik Acid है बसकिली वो किया है Unsaturated है तरह हमारे पास यहां जो ओली केसिड है यह भी बिसकली क्या है एक अंसाइचिरेट फेटी एसीड होते हैं कि इसके अंदर क्या है कार्बन तो कार्बन जो है वो डबल बार मुझूद होता है उसके बाद अगर हमें टॉपिक को समराइज करने के लिए लिखा हुआ है कि अग के थिरुआ थो हम इसको बाडी को दे रहे होते हैं ऑर इसको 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 इूटिलाइज कर रही होती है और लिखित होते हैं और क्या है फैट राक केंपर yhtज एक फैट और आयल और उसके सब्रेटर फैटर्ट फैटीएसिद इसको हम क्या करते हैं univers福 들ू c ने के थरूज है वहमेशा बना रहे होते हैं तो ही हमारे पास मुग centralized टापिक था कि लिपड़ हमारे पास best लिए होते क्या है लिपड़ को τ्रीगलस्राइड हम कहते Hollywood क्या है लिए प्रेस्टुडेंट्स यह हमाराज का टापिक था, उमीद है आपनों के समझ आ गई होगी, थैंक्स पर वाचिंग, अल्लाहभीस